सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे पहले कॉलर से स्वागत है कारिकरम में आपका नाम बताएं, कहां से कॉल कर रहे हैं और समस्या बताएं हलो प्रकाश जी स्वागत है कारिकरम में सवाल पूछें आप जी आके आवास बहुत कम आ रही है एक बार फिर से पूछें जी स्वावध है सवार पूछें जी डॉक्टर को दिखाया क्या डॉक्टर ने फरमाया क्या बताया क्या तकलीफ है क्यों होता है तो तो ठीक हो जाता है जी जल्बस बहुत जिता है आठ साल से बिमारी है आठ साल से ठीके अब एज बता दीजेए अगर आप हैं लाइन पर लिए तो मैं अंदाजें चे आपको बता जिता हूँ आपकी एज भी हाँ देखिए एक मैंने इसका बताता हूँ आपको वाप रोजाना लेने लगे और आपको फाइदा बमकिन है देखिए मेथी आप जानते हैं मेथी का दाना ये लीजे पांच सो ग्राम मेथी का दाना पांच सो ग्राम और सो ग्राम लेना है आपको सो या डेड़ सो ग्राम नमक कलाउंजी के नाम से आसान लेंग्विज में नमक कलाउंजी कहते हैं इसे कलाउंजी का रसाइन भी कहते हैं और इंग्लिश में एस्टेक कलाउंजी भी कहते हैं सो डेड़ सो ग्राम इसमें मिला कर अपने घर पर प आपकी ये आठ साल की बीमारी बहुत जल्ड ठीक होना मुम्किन है। आपकी बहुतं मुम्किन है। अच्छा आप हमारी आवाद नहीं पहचानते हैं क्या नहीं टीबी में नहीं दिखाते हैं आप अरे हम आपके सामने हूँ अच्छा ठीक बोलिए ये दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम खाने के बाद पानी से ये बगर चर्बी के दूसर से लिया करें और पांच आठ या आठ दिन बाद फाइदा शुरू होगा आपको और ये गौन जो आपने सो दो सु ग्राम लिया है ये खतम होने से पहले आपकी बीमारी का खतम होना मुम्किन है किस वक्त हमारे साथ मौझूद है यूनिस ने हमें कॉल किया है गौनडा उत्तर प्रदेश से यूनिस जी सवाल कीजे जी यूनिस भाई बताईए कहां प्राबलम है पीठ और कमर गर्दन में कब से है तो चक्करा हुआ करते हैं हुईगा दसन साथ ठीके देखिए बहुत महनती रही हैं आप कभी और वो महनत इस उमर में आके परशान करती है तो एक तो आपके घर में ये वेस्टर्ण ट्वालेट होना जरूरी है कुरसी वाला अगर नहीं है तो पती पर जोर दीजे या बच्चे कुसे कहिए कि ऐसा बात्रूम घर में होना चाहिए और अपनी जरूरत उस पर पूरी करें सर्वाइकल जो आपको चक्करावत है ना तो उसके लिए एक एकसरसाइज दो चार मिनट रोज कीजे मैं बता रहा हूँ आपको आप समझ लें और से देखिए ये ये गर्दन आपकी एक कान आपका मौंडे से जाकर लगना चाहिए दो मिनट ये एकसरसाइज करिए और दो मिनट ये हुज़ोर से यहां तक लिया ये से और यहीं देखिए ये दो मिनट करेंगे तो दस दिन में आपकी चक्कर खतम होगी लेकिन करते रही है दो मिनट तो मैं कहरा हूँ चार मिनट आपको इससे ज़्यादा करनी चाहिए एक साथ नहीं कर सकें तो किस्तों में करें दूसरा कमर के दर्द के लिए आप कैपसूल टी केर ले सकते हैं कैपसूल टी केर सुबा शाम खाने के बाद आप लिया करें और अगर एक महीने में भी फायदा हो जाए तो तीन चार महीने लें ताके आपको इस बीमारी हमेशा के लिए छोड़ दें इस वक्त हमारे साथ मौजूद है राजस्तान से हमें कॉल कर रहे हैं मौहमध अजीज साहब हैं क्या परिशानी है उनके साथ आई जान लेते है जी बताएं किस तरह की परिशानी पेश आ रही है आपके सामने। देखिए जो लोग आपरेशन करा लेते हैं बावसीर का तो उन्हें पहले युनानी की कोशिश करनी चाहिए बावसीर हमें होती है हमारे पेट की खराबी से पेट ठीक कर दो तो बावसीर खतम हो जाती है और पेट की सूजन पेट का वरम पेट का खब्स और मेदे की सूजन लीवर की परिशानी इन सब के लिए पवसीर के लिए एक नस्वा बड़ा कामियाब है आप इसको समझ ले देखिए मेथी जो आपके घर में किचन में पाई जाती मेथी का दाना पांच सो ग्राम लेकर इसे पाउडर बना ले और सो ग्राम आप खरीद ले नमक जैतून ये एक रसायन है जो जैतून से निकलता इसे रसायन जैतून भी कहते हैं जैतून का रसायन नमक जैतून भी कहते हैं और इंग्लिश में एस्टेक जैतून कहा जाता है ये इसमें मिलाकर एक चमझ सुबा एक चमझ शाम खाएं चोटा चाय का चमझ आपकी समस्या का निदान पूछे अपना सवाल कॉलाइटिस भी है और पेट में गड़बर रहती है हाँ देखे पेट ठीक लखना ही सेहत की निशानी है फिर इससे बहुत सारे रोग उत्पन होते हैं चाहे कॉलाइटिस हो चाहे गैस हो एसिरिटी हो बवसीर हो वरम हो आतों में च्छाले हो बहुत सारे मर्ज ये पेट की विज़े से होते हैं तो पेट ठीक कर लें और एक लाजवन्ती लाजवन्ती ये वो बीज हैं जो एक पौधा होता है और उसके पत्ते बारी चोटे चोटे से होते हैं हम चूते हैं तो वो शर्मा जाता है एक दम मुर्जा जाता है चूते ही पर तोड़े बाद पर ठीक हो जाता है इसे करते हैं लाजवन्ती इसके बीज मिल सोगराम रस्वंती एक गौन टाइप की चीज़ है जो बनाया जाता है रस्वंती सोगराम कथा सोगराम और गौन मौरिंगा सोगराम इन सब को पाउडर बना के किसी भी तरह गोलिया बना लें चना या मटर से थोड़ी बड़ी और सुबह एक और शामें खाने के बाद पानी से या दूस से लिया करें आपको फाइदा होना मुम्किन है और अमबाला से एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है संदीब जी ने हमें कॉल किया है संदीब जी क्या प्रशन है आपका है अलो नमस्कार जी अधर मैं मैं आता है मेरी वाइस को एक सो एक उस्ता सर्वाइकल के लिए तो एक एक सरसाइज बहुत अच्छी लेकिन वह दो तीर मिने रोजाना होनी चाहिए आप समझ लें अगर आपकी पतनी साहबात तश्रीफ रखती है आपके सामने तो वो देख ए मुझे और अस्तामे का भी मैं इलाज बताऊंगा पहले सर्वाइकल के लिए ये है ना देखिए मुझे देख रहे हैं कान मेरे मौंडे से मुलागात के लिए जाते हैं ऐसे करते रहे हैं दिन में दो तीन मिनट एक एक मिनट करके कर ले हादा हादा मिनट करके कर ले हैं लेकिन तीन मिनट ऐसे हो जाने चाहिए कि आप ये एकस बोटी को जो से मैं ली आता हूं, तीन मिनटी है, दवा की जरूरत नहीं होगी, कभी दवा की जरूरत पड़े तो ले सकते हैं, दसमे दिन उनको फाइदा हो जाएगा, ऐसा मेरा तजरुबा है, और अस्थमे के लिए दवा भी बता देता हूं, घरे नस्खा भी बता देता ह जो बना सकते हैं, बना ले या दवा ले सकते हैं, देखिए दवा ऐसे बर आनी हैं कि लिसोडा, उननाब, अलसी, लिसोडा, उननाब, अलसी, सो सो गिराम, तीस गिराम पीप लें, जो किचन में गरम मसालों में होती हैं, मिलाकर पाउडर बनाया है, सुबा शाम एक एक चम्मच खाएं, गरम पानी से खटी चीज़े छोड़ दें, तो उनको फाइदा बमकिन है, दवा बतोर अगर लेना चाहते हैं, तो माजून आर केर सुबा शाम इसी तरह लें, खाली पेट, गरम पानी से और रात को सोते समय, लेकिन आपको जल्दी फाइदा भी हो जाएं, तो पांच-छे महीने खिलाएं, अगर आप भी चाहते हैं, उनको इस रोग से निजात मिल जाएं एक और दर्शक है, अमिश शर्मा जी ने हमें कॉल किया है, उडिसा से, उनसे बातचीत करते हैं, अमिश जी बताएं नमस्कार जी बताएं अब कब से है, अमिश जाता है, दावाई ले लेता हूं, तो मिट जाता है, तो लेकिन अभी मेरे मेरे महीने बर हो गया, इसके कुजली हो के रखी है मेरे मतलब जांगों में है, और थोड़ा दाड़ी के पास भी है और गले गले में सुचते जैसे सुचते से जानने भी है, वो भी हो जाते है बार बार ठीक है, एज बता दीजे अपनी एज आपकी ठीक है दीए, इसका इलाज है बहुत आसान अगर आप करें तो आपको इसे लिजात मिल सकती है नहीं तो ये फिर पूरे शरीर को में आ जाती है तो इसका इलाज ये है कि आप नमक आता है एक एक रसाइन आता है जिसे हम लोग नमक कहते है रसाइन जैतून जैतून का रसाइन या नमक जैतून कह सकते हैं या इंग्लिश में एस्टेक जैतून कहते हैं ये सो दो सो गिराम खरीद लीजे और अदा गिराम रोजाना पानी में मिला कर पी लिया करें एक की बार काफी है नहीं तो दो बार भी ले सकते हैं जरूरत पड़े तो अच्छा फाइदा तो आपको बहुत जल्द होगा आप हफते दो हफते में सोचेंगे हैं बिल्कूल ठी लेना ताकि आपको रोक से निजात मिल सके एक और दर्शक हमारे साथ पंचकुला से जुड़ गये हैं अनिल जी ने हमें कॉल किया है अनल जी अपना सवाल कर सकते हैं आप मैं मेरे को अपनी मीसिस के बारे में पता करना है उनके गुटनों में दर्द रहता है जी कब से और कितनी एज है उनकी एज 55 है जी और उनको दो-तिन साल से ही है पुराना तो नहीं है चीक है दो-तिन साल बहुत होते हैं आपकी पतनी ने बरदाश किया है आपने नहीं दो- ये कोई भी दद चाय घुटनों का हो या कमर का हो ऐसा रोगी जिस घर में भी हो उसके घर में ये वैस्टन टॉयलेट होना चाहिए अगर ये है तो जल्दी से ठीक हो जाएंगे ये नहीं है तो काफी वक्त लगता है तो आप सोच लें आपको क्या करना है है या नहीं है तो गौन आता है इसे गौन सियाह कहते है काला गौन ये जायके में कड़वा और रंग में ब्राउन होता है लेकिन इसे गौन सियाह कहते है या काला गौन कहते है लेकिन फाइदे में ये बहुत अच्छा है अगर असली मिल जाए नकली भी बहुत मिलता है असली मिल जाए तो 12 ग्राम सुबा शाम खिलाएं 100 ग्राम भी अगर आपको मिल गया असली तो ये खत्म होने से पहले आपकी पत्नी का ठीक होना मुम्किन है